हलो ओर इवन एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे और आज हम इस वीडियो में जो डिसकस करेंगे वो करने वाले हैं सूपर इंपोर्टन टॉपिक क्योटो प्रोटोकॉल और रियोडी जनेरियो सम्मेलन ठीक है तो यूजी सी नेट पेपर वन के अगर आप मिलते रहे ठीक और अगर आप तयारी कर रहे हैं यूजी सी नेट पेपर वन के लिए तो आप हमारी पहले की वीडियो को जरूर देखे लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दी है जहां पर क्लिक करके आप हमारी पेपर वन से रिलेटेड सभी वीडियो को ठीक है कहां हुआ था ये ये हुआ था जापान के शहर क्योटो में ठीक है और कब हुआ था ये समझोता तो 11 दिसंबर 1997 में ठीक है 1997 में हुआ था लेकिन ये लागू जो हुआ था ये हुआ था 16 फरवरी 2005 में ठीक है एक्जाम में ये कोशन पूचा जाता है कि कब लाग हुआ तो 16 फरवड़ी 2005 में और क्योटो प्रोटोकॉल जो की समझोता है इसका उद्देश क्या था इसका उद्देश था कि जो ग्रीन हाउस गैसे हैं उसके उतसर्जन में कमी लाना इसका मुख्य उद्देश था ठीक है ये पॉइंट आपको याद रखना है ये एक्जाम में पूचा गया है क्योटो प्रोटोकॉल का मुख्य उद्देश क्या था ठीक है ग्रीन हाउस की गैसों में कमी लाना और इस प्रोटोकॉल की क्रियानवेन से संबंदित विस्तरित नियम को जो है माराकेश 2001 का ज कहा जाता है अब इस समझोते में जो है एक सब्दंतर निकल के आयता साजी परंतु विभेद जिम्मिदारी इसने इस नाम से भी जानते है कि साजी जिम्मिदारी किंतु अलग-अलग भूमी का ठीक थिग कैन तो दोनों ही रिख ही तिक इस में अलग-अलग ना समझे इसका हाला कि करते तो सभी देश हैं लेकिन सबसे अधिक उत्सरजन इसका किया जाता है उद्धोगिक देशों के द्वारा ठीक है तो इस समझोते के तहट उन्हें ही इसके लिए उत्तरदाई या कहें कि जिम्मेदार ठहराया गया था कि इनको विकसित देशों को ना कि विकासित देशों को ठीक है तो इसलिए ये वाक्ये निकल के आया था साजी परंतु विभेद जिम्मेदारी ठीक है क्योंकि इसमें जो है विकासित देशों को ना मतलब जिम्मेदार ठहरा करके विक्सित देशों को जिम्मेदार ठराय गया था, ठीक है, तो ये आपको इसमें याद रखना है, रियोडी जनेरियो सम्मेलन से पी कोश्चन पूछा जा सकता है, तो रियोडी जनेरियो सम्मेलन जो है, ये कहां हुआ था, तो ये हुआ था ब्राजील के सहर, रियोडी जनेर में संभीलन हुआ था और और प्रियवन से जुड़ा हुआ यह सबसे बड़ा संभीलन था इससे पहले जो संभीलन रूप में था। लेकिन उसमें अधिकतर देशों ने हिस्सा नहीं लिया था इसमें सबसे जादा देशों ने हिस्सा लिया था और ये काफे विस्तरित रूप में था तो इसलिए परेवन का सबसे बड़ा सम्मेलन जो है रियोडी जनेरियो सम्मेलन को का जाता है ठीक है तो ये जुडावा सबसे बड़ा सम्मेलन था और इसे प्रित्वी सम्मेलन भी कहते हैं क्योंकि इसमें 21 एजेंडों पर जो है चर्चा हुई थी तो इसे एजेंडा 21 विका जाता इस सम्मेलन को और इसका अधिकारिक नाम क्या था रियोडी जनेरियो सम्मेलन का तो ये आपको या रखना है परेवर्ण एवं विकास पर संयुक्त रास्ट सम्मेलन थीक है ये इसका अधिकारिक नाम है तो आजके इस वीडियो में इतना ही आशा करता हूँ, वीडियो आपको पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो like करें अगर इसी तरह कि आप छोड़ी चोड़ी वीडियो पर अपने topics चालते हैं तो और पहले की वीडियोस नहीं देखी जरूर देखें लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में देदिया है किलिक करके आप देख सकते हैं थैंक्स वर वाचिंग दिस वीडियो